यमना तरड़ पर टीका करें अमराज के भैस से मुक्ती की कामना लंका देहन कर स्री राम जय अध्यावा पसाए लोगों निधार्मी कास्था में सराबोर होकर दिपावली मनाई तब से दिपावली का परमपरिक्तिहवार हंशोलास के साथ मनाया जाता है दिपावली के उपरांत भाई भैन के इसने का पर जोकी कार्तिक माश की शुक लपक्ष के दितिया को मनाया जाता है जिसे यम द्योतिया भी कहा जाता है आज के दिन भाई बेहन के इसने का पर्व भाईदू जिसके अंतरगत बेहनों ने भाई के माथे परतिलग लगा कर मिश्ठान अरपन कर भाई की लंबी उम्रशुक्षम्रदी की कामना की थी प्राचीन कथा अंसार परमते जिश्वी शुरेद्योता की पत्नी का नाम चाया था उनकी कोक से यम्राज और यम्रा का जन हुआ दिपावली के उपरां कार्तिक माश्षुकल पक्षपी दितिया को यम्रा ने एक बार फिर अपने भाई यम्राज को निमंतरन दे कर घर बुलाया यम्राज ने सोचा मैं तो सभी के प्राणों को हरने वाला हूँ वैसे भी मुझे कोई अपने घर नहीं बुलाना चाहता लेकिन भाई दूश पर यम्राज ने बहन के घर जाने का निड़े लिया यम्राज को अपने घर में देख कर यम्राज की खुशी का ठीकान नहीं रहा यम्राज ने लजीज वेंजन परोश कर अपने भाई यम्राज का बिशेश आदर सतकार किया यम्रास तथास तो कहकर यम लोग चले गए से मुक्ती निरोग दुर्गाय वर्शुक्रम्रधी की मनुकामना की आयोजन में प्रमुखरूप से आर्पित निशी आदी सदस्य मौजूद रही विर्शीबी मलपांडे